Hi guys, welcome back to my channel. First of all, very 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 sorry to all of you क्योंकि मैं वीडियो के लिए बहुत लेट हो चुकी हूँ। Actually I am busy with a family function. I hope you you can understand. और चलिए अब शुरू करते हैं हमारा explanation. तो लास्ट टाइम हमने एक नया कैरेक्टर इंट्रोड्यूस किया था जिसका नाम है जियाओ सुन। जियाओ सुन जिन के बारे में पूछताछ करता है लेकिन कोई भी जिन के बारे में कुछ नहीं जानता। लेकिन इसके बाद कुछ गरीब भिखारी बच्चे होते हैं जिनसे उसे जिन के बारे में कुछ पता चल पाता है। दूसरी ओर लेफ्टिनेंट जनरल जिनको समझाने की कोशिश करता है कि तुम्हें यहाँ नहीं आना चाहिए था क्योंकि अब जनरल को हर वक्त तुम्हारी सेफ्टी की चिंता रहेगी क्योंकि हम लोगों की ज़िंदगी यहाँ हर पल खतरे में रहती है। तो जिन उससे कहती है कि मैं भी यहाँ उनका बर्डन कम करने ही आई हूँ। बाउजी जनरल के पास आता है और उसे बताता है कि मेरे पास एक नई खबर है कि किंग ने आपके महल से कुछ भी लेने के लिए और कुछ भी वहाँ भेजने के लिए मना कर दिया है। जनरल कुछ सोचते हुए बाबूजी से कहता है कि जिनके आसपास सिक्योरिटी बढ़ा दो। दूसरी ओर कैंप के अंदर सभी सिपाही अपने अपने लिए हथियार चूज़ कर रहे होते हैं। तो जिन बहुत खुश होती है और वो अपने लिए एक ऐसा हथियार चूज़ कर लेती है जो बहुत ही हैवी होता है। इसके बाद वो दूसरे सैनिकों को बहुत ही खुश होते हुए चैलेंज करने लगती है कि क्या तुम्हें मुझसे डर लग रहा है, लेकिन जैसे ही वो फाइट करने की कोशिश करती है वो हथियार उसके हाथ से नीचे गिर जाता है और वो उसे उठा ही नहीं पाती। ये सब जनरल देख रहा होता है और वो उससे कहता है कि ये हथियार तुम्हारे लायक नहीं है, आओ मैं तुम्हें एक दूसरा हथियार देता हूँ। और वो उसे घास फूस से बना एक झाड़ू जैसा हथियार थमा देता है और कहता है कि तुम्हें इससे फाइट करनी है। इसके बाद जब लंच टाइम होता है तो लंच में उन्हें खिचड़ी सर्व की जाती है जो जिनको बिल्कुल पसंद नहीं आती और इसलिए वो अपने महल से लाए हुए मसाले उसमें ऐड करके खाने की कोशिश करती है, लेकिन जनरल उसे फेंक देता है। उसे डाउट उसे डाउट हो जाता है कि कहीं मसाले के अंदर कोई जहर मिला हुआ ना हो, लेकिन जिन इस बात को नहीं समझ पाती है। उसे लगता है कि जनरल ने ये सब जानबूझकर उसे परेशान करने के लिए किया है और वो उससे नाराज़ होते हुए कहती है कि तुम मुझे इतना परेशान क्यों करते हो, काश कि मेरे पास कोई जहर होता और मैं उसे खा लेती। तो जनरल उसे कहता है कि ठीक है, अगर तुम्हें भूख लगी है तो तुम जाके दूसरा बाउल ले सकती हो, लेकिन वो मना कर देती है और नाराज़ होकर वहाँ से चली जाती है। इसके बाद जिन जब कैंप के अंदर नहाने के लिए जाती है तो वहाँ लिमिटेड बाथरूम्स ही होते हैं जिनके आगे बहुत लंबी लाइन लगी होती है। ये देखकर जिन घबरा जाती है और सोचती है कि मेरा नंबर तो बहुत देर में आएगा। तभी वहाँ जनरल आ जाता है और जिन से कहता है कि अगर तुम नहाना चाहती हो तो तुम मेरे टेंट में जा सकती हो और मेरा वॉशरूम इस्तेमाल कर सकती हो। लेकिन जिन उससे कहती है कि अगर मैं पूरी तरह से कीचड़ में भी सन जाऊँ ना तो भी मैं तुम्हारा बाथरूम इस्तेमाल नहीं करूँगी। रात को जब सोने का वक्त आता है तो जिन बाऊजी से पूछती है कि मेरे लिए ब्लैंकेट्स कहाँ हैं, तो बाऊजी उसे कहता है कि मैं तुम्हें दूसरी जगह ले चलता हूँ, तुम वहाँ सो जाना। बाऊजी जिन को जनरल के टेंट की तरफ ले जाने लगता है, लेकिन जिन मना कर देती है और कहती है कि उनसे कह देना मैं यहाँ पर जिस तरह की ज़िंदगी सभी लोग जी रहे हैं वैसी ज़िंदगी मैं भी जीऊँगी, मैं इनके टेंट में नहीं सोऊंगी। जनरल जब ये सारी बातें सुनता है तो बाऊजी से कहता है कि अगर वो वहाँ सोना चाहती है तो उसके लिए अरेंजमेंट्स करो।
लेकिन जैसे ही जिन सभी सिपाहियों के बीच में अपना ब्लैंकेट लेकर पहुंचती है तो एक लड़की को देखकर सभी वहां से बाहर चले जाते हैं और देखते ही देखते पूरा रूम खाली हो जाता है और वो अकेली वहां रह जाती है। इसके बाद जब वो वहाँ सोती है तो उसे बहुत इचिंग होने लगती है और उसे मन में ख्याल आता है कि अभी सब लोग सो चुके हैं, मैं अभी जाकर नहा सकती हूँ। ये सोचकर वो नहाने के लिए जाने लगती है, लेकिन उसके नहाने से जो आवाज़ होने लगती है तो सभी सैनिकों को लगता है कि लगता है कैंप में कोई जासूस घुस आया है और सभी बाथरूम की तरफ चले जाते हैं। तभी वहाँ जनरल भी आ जाता है। सब बाथरूम का गेट खुलवाने लगते हैं, लेकिन गेट खुलवाने के बाद जब जिन वहाँ से बाहर आती है तो सभी वहाँ से वापस चले जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट मॉर्निंग जनरल जिन को अपने टेंट में बुलाता है और उसे चाय ऑफ़र करता है, लेकिन जिन उसे चाय लेने से मना कर देती है। इसके बाद जनरल उससे कहता है कि अगर तुम यहाँ रहना चाहती हो तो तुम्हें मेरे रूल्स फॉलो करने होंगे, तुम्हें मेरे ही टेंट में रहना होगा और यहीं का वॉशरूम इस्तेमाल करना होगा। तो जिन कहती है कि तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि मैं तुम्हारी बात मानूंगी? सबसे पहली बात तो ये है कि मैं यहाँ पर एक सैनिक के तौर पर आई हूँ तो मैं वही सारे रूल्स फॉलो करूँगी जो बाकी सैनिक करते हैं। इसके अलावा अब मैं तुम्हारी बीवी भी नहीं हूँ क्योंकि तुम मुझे तलाक दे चुके हो, तो मैं तुम्हारी बात क्यों सुनूंगी? तो जनरल उसे समझाता है कि बाकी सभी सैनिक क्योंकि तुम एक लड़की हो इसलिए तुम्हारे साथ अनकंफर्टेबल हो जाते हैं, वो तुम्हारे साथ नहाना और सोना कैसे कर सकते हैं? अगर तुम मेरी बात मानोगी तो तुम जो चाहोगी मैं तुम्हें दूंगा। तो जिन उससे कहती है कि ठीक है, मैं थोड़ी सी वाइन पीना चाहती हूँ और रिलैक्स करना चाहती हूँ। जिन जानती थी कि कैंप में वाइन पीना अलाउड नहीं है, इसलिए जनरल जिन को कैंप एरिया से बाहर ले जाता है और उसे वाइन प्रोवाइड करा देता है। जिन वाइन पीते हुए आगे आगे चलने लगती है और कुछ समय में नशे में पूरी तरह से धुत हो जाती है। नशे में वो बड़बड़ाने लगती है और जनरल से कहती है कि मैंने तुम्हारे लिए बहुत कुछ किया है, मैं तुम्हारी बीवी हूँ, मैं तुम्हें पसंद करती हूँ, लेकिन फिर भी तुमने मुझे तलाक क्यों दिया? और ऐसा बोलते बोलते वो जनरल के सीने से लग जाती है। जनरल भी उसे पकड़ने ही वाला होता है कि तभी जिन उससे कहती है कि मुझे छूना मत, क्योंकि अब तुम यहाँ खो चुके हो, तुम मुझे तलाक दे चुके हो और मैं तुम्हारी बीवी नहीं हूँ। इसके बाद वो जनरल से कहती है कि क्या तुम मुझे पहले की तरह अपनी बीवी कहकर बुला सकते हो? तो जनरल कहता है कि नहीं, मैं ऐसा नहीं करने वाला। ये सुन के जिन बहुत हर्ट हो जाती है, वो भागती हुई सामने वाली नदी में जाती है और उसमें डूब जाती है। जनरल उसे आवाज़ लगाता है कि ये तुम क्या कर रही हो, फ़ौरन मुझसे बाहर आओ और अपने कपड़े पहनो। और जब जिन उसकी बात नहीं सुनती है तो जनरल खुद उसको लेने के लिए लेक में उतर जाता है, लेकिन वो जब जिन को देखता है तो जिन के कपड़े गीले होकर उसके शरीर से चिपक चुके होते हैं, इसलिए जनरल उससे नज़रें नहीं मिला पाता है। जनरल को इस तरह से अनकंफर्टेबल देखकर जिन को बुरा लगता है और वो उससे कहती है कि मैं तुम्हारी लीगली वाइफ हूँ, तुम मेरे साथ इस तरह से बिहेव कैसे कर सकते हो? बट जनरल सिर्फ एक ही बात दोहराता है कि तुम्हें जल्दी ही पानी से बाहर आ जाना चाहिए और अपने कपड़े पहन लेने चाहिए। इतने में तो जिन पानी के अंदर डूब जाती है। जनरल जब पीछे मुंह करता है तो उसे जिन नज़र नहीं आती क्योंकि वो पानी के अंदर जा चुकी होती है। इसके बाद जब वो जिन को बाहर निकाल कर लाता है तो जिन बेहोश हो चुकी होती है और उसके पेट में पानी भर चुका होता है। जनरल उसको होश में लाने के लिए उसे सीपीआर देता है। I hope you all know what CPR is. CPR मतलब मुंह से सांस लेना।
जैसे ही जिनको होश आता है तो वो जनरल को अजीब सी नज़रों से देखने लगती है और कहती है, तुमने ऐसा क्यों किया? तो जनरल उससे कहता है कि मुझे गलत मत समझो, तुम डूब रही थी, मैंने तुम्हें बचाने के लिए ऐसा किया है। और तुम इस तरह से बिहेव क्यों करती हो? क्या तुम नॉर्मल अच्छी लड़कियों की तरह से बर्ताव नहीं कर सकती हो? तो जिन कहती है कि मैं तो ऐसी ही हूँ और मैं ऐसी ही रहूँगी और ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। मैंने तुमसे शादी की, मैं सब कुछ छोड़कर तुम्हारे पास आ गई, लेकिन तुमने मुझे तलाक दे दिया और तुमने मुझे ये भी नहीं बताया कि तुमने ऐसा क्यों किया। अब ना तो मैं तुम्हारे मेंशन में जा सकती हूँ और ना ही तुम मुझे कैंप में रहने देना चाहते हो। तुमने मुझे तलाक तो दे दिया, लेकिन तुम्हें क्या लगता है कि ये डाइवोर्स पेपर लेकर अपने महल में लौट जाना मेरे लिए इतना आसान है? मेरी माँ को बहुत दुख होगा जब उन्हें ये पता चलेगा तो, और मेरे पिता तो मुझ पर बहुत ज़्यादा नाराज़ होंगे, मेरी बहनें भी मुझे परेशान करेंगी। तुम ही बताओ मैं कहाँ जाऊँ? जनरल के पास जिनकी बातों का कोई जवाब नहीं होता है तो वो जिनसे कहता है कि अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारे साथ तुम्हारे महल चल सकता हूँ और मैं उन्हें सब कुछ समझा दूंगा कि मैंने ऐसा क्यों किया, कोई भी तुम्हें बुलिंग नहीं करेगा। तो जिन कहती है कि कहीं तुम मुझे बहला तो नहीं रहे हो ना, तुम सच में मेरे साथ चलोगी? तो जनरल कहता है कि मैं तुमसे वादा करता हूँ, मैं खुद तुम्हारे साथ जाऊँगा और सारी बातें क्लियर करूँगा। इसके बाद जनरल उससे कहता है कि अब बहुत देर हो चुकी है और हमें वापस कैंप की ओर निकलना चाहिए, लेकिन जिन उससे कहती है कि मैं खुद नहीं चल सकती, तुम्हें मुझे हेल्प करनी होगी, और जनरल जिन को अपने साथ अपनी पीठ पर लेकर जाने लगता है। इसके बाद वो जिन को अपने कैंप में लेकर जाता है, अपनी आंखों पर पट्टी बांधकर जिन के गीले कपड़े चेंज करता है और उसे वहां लिटाकर वहां से बाहर चला जाता है। दूसरी ओर जनरल की जो फीमेल एम्प्लॉय होती है जिसका नाम कि आंट जिंग होता है, वो जनरल के बर्थडे के लिए नूडल्स बना रही होती है। सुबह जब जिनकी आंख खुलती है तो वो खुद को जनरल के टेंट में पाती है और वो शॉक हो जाती है। जैसे ही वो बाहर निकल कर आती है तो जनरल उसके लिए हैंगओवर सूप लेकर आता है और उसे पीने के लिए कहता है। सूप पीते पीते ही जिनकी नज़र अपने कपड़ों पर पड़ती है जो कि चेंज होते हैं और वो समझ जाती है कि जनरल ने ही चेंज किए होंगे और वो शर्माने लगती है। दूसरी ओर मैनोर में जिनकी फ्रेंड राव राव उसके लिए ज़रूरत का सामान और जनरल के लिए नूडल्स लेकर कैंप के लिए निकलती है। इसके बाद राव राव जिनसे मिलती है और उसे बताती है कि आज जनरल का जन्मदिन है और इसीलिए मैं उनके लिए नूडल्स लेकर आई हूँ। तो जिन कहती है कि ये तो मुझे पता ही नहीं था, अब हमें जनरल के लिए एक सरप्राइज़ प्लान करना होगा। इसके बाद ही जिन उसे बताती है कि मैं जानती हूँ वो मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करता है, लेकिन वो सबके सामने इस बात को एक्सेप्ट नहीं करना चाहता। इसके बाद जिन बाबूजी के पास जाती है और जनरल के बर्थडे को सेलिब्रेट करने के लिए उससे पटाखे मांगती है, लेकिन वो उसे हेल्प करने से मना कर देता है। वो उससे कहता है कि हमें पर्सनल यूज़ के लिए ये सारा सामान इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं है। तो जिन उससे कहती है कि ठीक है, मुझे पता है तुम मेरी कोई मदद नहीं कर सकते, ये पकड़ो अपना हथियार।
इसके बाद जिन लेफ्टिनेंट जनरल के पास जाती है और उससे हेल्प मांगती है, लेकिन वो भी ये कहते हुए मना कर देता है कि आपको ये सब नहीं करना चाहिए और वैसे भी जनरल को अपना बर्थडे सेलिब्रेट करना अच्छा नहीं लगता। इसके बाद जिन जनरल के पास जाती है और उसे नूडल सर्व करते हुए कहती है कि तुम्हारे बर्थडे पर मैं बहुत कुछ करना चाहती थी, लेकिन मैं कुछ भी नहीं कर पाई क्योंकि यहाँ पर किसी भी तरह की फैसिलिटी नहीं है, इसीलिए मैं यही कर पाई हूँ। क्या तुम मुझे खाकर बताओगे कैसे बने हैं? जनरल उसमें से थोड़ा सा खाता है, फिर खुद से नूडल्स को दूर करते हुए कहता है कि तुम यहाँ से चली जाओ। तो जिन उससे कहती है कि अचानक तुम ऐसा क्यों कह रहे हो? तो जनरल चिल्लाने लगता है और गुस्से से उससे कहता है क्योंकि तुम्हारी वजह से सबको परेशानी हो रही है, यहाँ सभी जेंट्स हैं, सिर्फ तुम एक अकेली लड़की हो, तुम्हारे सामने ना वो खा सकते हैं, ना बोल सकते हैं, ना ठीक से एक दूसरे से बात कर सकते हैं। मुझे भी तुम्हारी वजह से बहुत परेशानी हो रही है क्योंकि मेरी आर्मी की जो ट्रेनिंग है उसमें बहुत डिस्टर्बेंस होता है, लेकिन तुम ये सब नहीं समझती हो, तुम मेरा बर्थडे सेलिब्रेट करना चाहती हो। अगर आज बाबूजी ने तुम्हें पटाखे दे दिए होते और अगर तुमने ऐसा कर दिया होता तो शायद मेरे हाथ से ये अथॉरिटी भी चली जाती। अब जिनको जनरल पर बहुत गुस्सा आता है और वो उससे कहती है कि मैंने ऐसा भी क्या कर दिया है जो तुम इस तरह से बर्ताव कर रहे हो, लेकिन फिर भी अब मैं परेशान हो चुकी हूँ। अगर तुम मुझे डाइवोर्स देना चाहते हो तो मेरी बात सुनो, वो मैं हूँ जो तुम्हें डाइवोर्स दे रही हूँ और अब मैं कभी भी तुम्हारे पास नहीं आऊँगी। इसके बाद जिन डाइवोर्स पेपर पर सिग्नेचर कर देती है और वहाँ से चली जाती है। लेकिन जाते जाते वो रोते हुए उससे कहकर जाती है कि काश मैं तुमसे कभी ना मिली होती, तुम एक बेदिल इंसान हो। जनरल को उसके जाने से और उसके शब्दों से बहुत दुख होता है, लेकिन वो अपनी फीलिंग अपने चेहरे तक आने नहीं देता। जिन अपनी फ्रेंड के साथ वहाँ से निकल जाती है। रास्ते में वो रोती रहती है। उसकी फ्रेंड उसे समझाने की कोशिश करती है, लेकिन वो कुछ जवाब नहीं देती। वहीं दूसरी ओर जनरल अकेला अपने टेंट में बैठा हुआ जिन को और उसकी हरकतों को याद करके रोने लगता है, क्योंकि वो जिन से सच में बहुत प्यार करता था। जाओ सिन ये बात जाकर किंग को बताता है कि जिन वहाँ से जा चुकी है और जनरल ने जिन के साथ क्या किया है। तो किंग को लगता है कि ये अच्छी बात नहीं है क्योंकि जिन की शादी हुई है और जिन हमारी ज़िम्मेदारी है, इसलिए वो कुछ प्लानिंग करता है। उधर कैंप के अंदर नेक्स्ट डे जब जनरल ट्रेनिंग के लिए आता है तो उसके चेहरे से साफ पता लगता है कि जिन के जाने से वो कितना दुखी है। वहाँ मेंशन के अंदर भी जिनको सब समझाने की कोशिश करते हैं कि वो मेंशन को छोड़कर ना जाए, लेकिन वो वहाँ से जाने के लिए प्लान बना चुकी होती है। लेकिन तभी उसकी फ्रेंड उसे समझाती है कि हम कोई और प्लानिंग भी कर सकते हैं जिससे कि जनरल को अपनी गलती का एहसास हो जाए। बाउजी जनरल को जाकर बताता है कि किंग का ऑर्डर आया है और उन्होंने हमारे कैंप में सुपरवाइजिंग के लिए किसी ऑफिसर को भेजा है जो कल यहाँ पर आने वाले हैं। ये पूरी प्लानिंग किंग ने जिन को वापस जाने से रोकने के लिए की थी और उन्होंने जिन को ही मिलिट्री इंस्पेक्टर बना दिया था जिससे कि वो जनरल के आसपास रह सके, और जिनके साथ उन्होंने जियाओसुन को भी अपॉइंट कर दिया था उसके साथ साथ रहने के लिए। अगले दिन जब कैंप में सभी लोग नए इंस्पेक्टर का वेट कर रहे होते हैं तो वो सभी ये देखकर चौंक जाते हैं कि वो नया इंस्पेक्टर कोई और नहीं बल्कि हमारी जिन है।
जियाओ सुन जनरल से कहता है कि आपको नए मिलिट्री इंस्पेक्टर को वेलकम करना होगा। इसके बाद जनरल उसके पास जाता है, उसे वेलकम करता है और उसे अपने टेंट में ले जाता है। टेंट में जाकर जनरल की सीट पर बैठकर जिन जनरल से कहती है कि क्या तुम जानते हो मैं तुमसे एक हाई रैंक इंस्पेक्टर हूँ, तो क्या तुम्हें इतनी भी मैनर्स नहीं है? मैं इतनी दूर से चल कर आई हूँ और तुमने मुझे एक कप चाय के लिए भी नहीं पूछा है। जनरल कहता है कि मैं जानता हूँ आप मुझसे हाई रैंक इंस्पेक्टर हैं, लेकिन हम ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि कैंप में और जगहों की तरह से फैसिलिटीज़ नहीं हैं। यहाँ हम अपने देश की हिफाजत करने के लिए रहते हैं, इसलिए हमारी आवश्यकताएं बहुत कम हैं। हमारा रोज़ का खाना सादा खिचड़ी है और आपको शायद पता नहीं है, लेकिन दो साल से हमें सैलरी भी नहीं मिली है। अपने सारे खर्चे हम खुद काम करके पूरे करते हैं। ये सुन के जिन को बुरा लगता है और वो जियाओ सुन से कहती है कि तुम लोगों ने ये तो ठीक नहीं किया। और इसी के साथ हमारा आज का पार्ट भी खत्म होता है। तो ये पार्ट आपको कैसा लगा comment बॉक्स में ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को अगर अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। बहुत जल्द मैं generals lady के साथ एक और नया ड्रामा स्टार्ट करने वाली हूँ। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Till then tata bye bye sayonara and take care.